Dear students, आज हम क्लास टेंथ की बी हाइव टेक्स्ट बुक का चैप्टर नंबर थ्री पढ़ने जा रहे हैं। इस चैप्टर का नाम है the little girl और इसको लिखा है khaterine Mansfield ने। इस चैप्टर में एक बच्चे की, एक छोटी उम्र के बच-, बच्चे की भावनाओं के बारे में बताया गया है कि किस प्रकार से बच्चे जब नासमझ होते हैं, छोटे होते हैं, तो उनको अपने माता-पिता के व्यवहार के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं होती है। तो ये देखते हैं बिफोर you read. इस चैप्टर को पढ़ने के पहले, बिफोर you read means इस चैप्टर को पढ़ने के पहले आपसे दो प्रश्न किए गए हैं जिस पर आपको विचार करना है। Do you feel you know your parents better now? क्या आपको ऐसा लगता है या आप ऐसा महसूस करते हैं कि you know, आप जानते हैं, your parents, अपने माता-पिता को, बेटर, ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा अच्छे तरीके से, नाउ, अब, क्या आप अपने माता-पिता को अब ज़्यादा सही तरीके से जानते हैं? Than when you were much younger, बजाय उसकी तुलना में जब आप छोटे थे, यंगर थे, छोटे थे। Perhaps you now understand the reasons for some of their actions. Perhaps means शायद, you now understand, शायद अब आप समझ पाते हैं, the reasons, उन कारणों को, for some of their action, जिस वजह से आपके माता-पिता वो एक्शन करते हैं, वो प्रतिक्रिया देते हैं, वो कार्य करते हैं। That used to upset you earlier, जिसकी वजह से आप पहले, अर्लियर मीन्स पहले, अपसेट हो जाया करते थे। यूज्ड टू भूतकाल की किसी आदत के बारे में बताता है। This story about a little girl, यह स्टोरी एक छोटी लड़की के बारे में है, whose feelings for her father change, जिसकी फीलिंग्स जो थी, जिसकी भावनाएं जो थी अपने पिता के प्रति चेंज होती हैं। फ्रॉम फियर टू अंडरस्टैंडिंग, डर से समझ तक। पहले वो डरती थी, अब वो उन चीज़ों को समझने लगी है। Will probably find an echo in every home, और शायद ये कहानी हर घर में गूंजेगी भी या हर घर में ये कहानी दोहराई भी जाएगी। कहने का मतलब ये है कि जो उस Little Girl के साथ हुआ वह लगभग हर बच्चे के साथ उसके घर में होता है। जब बच्चे छोटे होते हैं तो माँ-बाप डांटते हैं, डपटते हैं, कई बार मार भी देते हैं।
तो चूंकि बच्चे नासमझ होते हैं छोटी उम्र में, उन्हें ये नहीं महसूस होता कि हमारे माँ बाप क्यों ऐसा कर रहे हैं। लेकिन जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तब उनको पता चलता है कि आखिर हमारे मम्मी पापा इस प्रकार के कार्य हमको डांटने का, हमको समझाने का कार्य क्यों किया करते थे। चलिए चैप्टर शुरू करते हैं। To the little girl he was a figure to fear. To the little girl, उस लड़की के लिए, he was, ही यहाँ उसके पिताजी के लिए आया है। He was a figure to fear, वह एक फिगर थे, एक चेहरा थे, एक पर्सन थे, टू फियर, जिससे लोग डरें। तो वह उसके लिए एक डरावना चेहरा थे। एंड अवॉइडेड, और ऐसा चेहरा थे जिससे वो अवॉइड किया करती थी, बचा करती थी। एवरी मॉर्निंग, हर सुबह, बिफोर गोइंग टू वर्क, काम में जाने से पहले, he came into her room, वह उसके कमरे में आते थे। And gave her a casual kiss, और उसको एक साधारण सा कैजुअल सा किस यानी चुंबन दिया करते थे। टू which she responded, जिसके बदले में वह रिस्पॉन्ड करती थी, उत्तर देती थी, प्रतिक्रिया करती थी। क्या? गुड बाय फादर। जब वो किस करने आते थे तो वह उनको गुड बाय बोलती थी, father. And oh there was a great sense of relief. और क्या होता था, जब वह उसके पिताजी जाने लगते थे तो एक ग्रेट सेंस ऑफ रिलीफ होती थी, एक हैप्पी फीलिंग होती थी उसको, एक खुशी का आ, खुशी महसूस होती थी। When she heard the noise of the carriage growing fainter and fainter down the long road, जैसे ही उस कैरेज यानी गाड़ी यानी जिस पर उसके पिताजी जाया करते थे, उसकी नॉइज, उसकी आवाज़ फेंटर यानी धीमी होती जाती थी, उसी धीमेपन के साथ साथ उसकी ग्लैडनेस, उसकी प्रसन्नता भी बढ़ती जाती थी। क्यों? क्योंकि वो पापा से अपने बहुत डरती थी। तो जब पिताजी की गाड़ी सड़क में दूर निकल जाती थी, उसकी आवाज़ कम हो जाती थी, जितना दूर वो निकल जाती थी उतना ही वो खुश हो जाती थी। इन द इवनिंग, शाम के समय, व्हेन ही केम होम, जब उसके पिताजी घर वापस आते थे, she stood near the staircase, तब वह सीढ़ी के पास खड़ी हो जाती थी। स्टेयरकेस मीन्स होता है सीढ़ी के अगल बगल जो दीवारें होती हैं उनको मिलाकर एक जो स्ट्रक्चर बनता है उसे स्टेयरकेस बोलते हैं, staircase.
And heard his loud voice in the hall, वह सीढ़ी के पास खड़ी होती थी और सुनती थी। हर्ड his loud voice, उनकी जोरदार आवाज़, इन द हॉल, उस बड़े से कमरे में। और वो आवाज़ क्या होती थी, यहाँ देखिए वो क्या कहा करते थे। Bring my tea into the drawing room, मेरी चाय लाओ। ब्रिंग मीन्स लाना होता है। Bring my tea into the drawing room. Drawing room means होता है मीटिंग रूम, जहाँ सब लोग एक दूसरे से मिलते हैं, बैठक रूम कह सकते हैं। तो बैठक रूम में कहा करते थे कि मेरी चाय इस बैठक रूम में ले आओ। Hasn't the paper come yet, paper अभी तक नहीं आया है। मदर, मदर ये उस लड़की की माँ के लिए बोला गया है। तो उसके पिताजी उसकी माँ से कहते हैं गो एंड सी, जाओ और देखो, if my paper is out, मेरा पेपर आया है या नहीं। And bring me my slippers, और मेरे स्लीपर्स भी लाओ। स्लीपर्स आप जानते हैं, कैजुअली जो हम लोग घर में चप्पल वगैरह पहनते हैं उसे स्लीपर्स कहते हैं। उसके बाद आता है सेकंड पैराग्राफ, केजिया उस लड़की का नाम है। Mother would call to her, इसी नाम से उसकी माँ उसको कॉल करती थी, बुलाती थी। तो कहती हैं Kezia, if you are a good girl, यदि तुम एक अच्छी लड़की हो, you can come down, तो तुम नीचे आ जाओ, and take off father's boot, और पिताजी के जो बूट्स हैं, बूट्स मीन्स होता है जूते जो एंकर तक होते हैं। तो कहती है कि take off, take off means उतारो। कहती है कि नीचे आ जाओ और अपने पिताजी के जूते उतार दो। Slowly the girl would slip down, धीरे धीरे वो लड़की उस ए स्टेयर केस से, उस सीढ़ी से स्लिप डाउन, नीचे उतरना। स्लिप डाउन मीन्स होता है नीचे की तरफ उतरना, धीरे धीरे आगे बढ़ना। वह नीचे आती है द स्टेयर्स, सीढ़ी से। मोर स्लोली स्टिल, और जैसे जैसे नीचे आती है वो और ही धीमा होती जाती है। अक्रॉस द हॉल, उस हॉल में आते समय। And push open the drawing room door, और उस ड्राइंग रूम के दरवाजे को पुश करके ओपन करती है, खोलती है। आप देखते होंगे जब कहीं ऑफिस में जाते हैं या कि और कहीं, तो वहाँ लिखा रहता है पुश या पुल। पुश मीन्स धकेलना या पुल मीन्स खींचना। तो कई बार कुछ गेटों में पुल लिखा रहता है यानी अपनी तरफ खींचिए, और कई बार पुश लिखा रहता है मतलब अंदर की तरफ धकेलिए। By the time he had his spectacles on, by the time means होता है उसी समय तक, ड्यूरिंग that time, उस समय तक।
He had his spectacles on. He बार बार उसके पिता के लिए आता है। He had his spectacles on. Spectacles means चश्मे होते हैं। उस समय तक वो अपने चश्मे पहन चुके होते थे। एंड लुक्ड एट हर, और उसको देखते हैं। ओवर देम, चश्मों के ऊपर से, ओवर मीन्स ऊपर से, इन अ वे, इस तरीके से, that was terrifying, जो कि बहुत डरावना होता था, टू the little girl, उस छोटी सी लड़की के लिए। टेरिफाइंग मीन्स होता है डरावना। तो जब वह चश्मे के ऊपर से निहारते थे, देखते थे, तो बड़ा डरावना चेहरा लगता था। वेल केजिया, ये उसके पिताजी के वाक्य हैं। Kezia hurry up, hurry up means होता है जल्दी करना, जल्दी करो। And pull off these boots, pull off means होता है take off, take off means उतारना या अलग करना। कहते हैं कि ये जूते जो हैं मेरे, इनको उतारो। एंड टेक देम आउटसाइड, और इनको बाहर रखाओ। Have you been a good girl today, तुम आज अच्छी लड़की हो ना? तो केजिया कहती है I don't know father, ऐसे वो हकला कर बोलती है। आई, उसको बोलना था I don't know father, तो बोलती है I don't don't know father. You don't know, if you stutter like that, वो भी उसका नकल करते हैं। You don't don't know, तुम नहीं जानती हो। If you stutter like that, यदि तुम इस प्रकार से हकलाओगी, हकलाती हो, mother will have to take you to the doctor, तो तुम्हारी माँ को तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाना पड़ेगा। उसके बाद तीसरे पैराग्राफ में आते हैं। She never stuttered with other people, वह बाकी लोगों के साथ कभी भी हकलाती नहीं थी। स्टटर्ड मीन्स होता है हकलाना या तुतला कर या अटक अटक कर बोलना। Had quite given it up, given it up means होता है लेफ्ट या टू लीव, छोड़ देना, त्याग देना। कहते हैं, कहती है कि वो हकलाना छोड़ चुकी थी पूरी तरह से, क्वाइट यानी completely. But only with father, लेकिन उस अपने पिता के साथ अभी भी वो रुक रुक कर बात करती थी। Because then she was trying so hard to say the words properly. क्यों? क्योंकि वह अपने पिता के सामने बड़ी मुश्किल से शब्दों को बोल पाती थी, बहुत प्रयास के बाद उसके मुंह से शब्द निकल पाते थे।
उसके पिताजी कहते हैं what's the matter. What is the matter का मतलब होता है कि क्या बात है, क्या बात है। What are you looking so wretched about. Wretched means होता है अनहैप्पी, नाखुश। तुम इतना उदास क्यों दिख रही हो, तुम इतना अप्रसन्न क्यों दिख रही हो। मदर उसकी माँ को बोलते हैं, if I wish you taught this child not to appear on the brink of suicide. कहते हैं कि मैं चाहता हूं कि तुम इसको सिखाओ, तुम इसको टाट करो, सिखाओ कि यह हमेशा अपीयर यानी प्रकट होना, प्रतीत होना, ये तुम्हारी जो बच्ची है हमेशा ऐसा ना दिखा करे कि सुसाइड करने वाली है। ब्रिंक ऑन सुसाइड मीन्स होता है just want to commit suicide, committing to suicide, मतलब आत्महत्या करने जैसा मुँह न बनाए रहा करे। उसकी माँ से कहते हैं कि अपनी बच्ची को सिखाओ कि यह हमेशा आत्महत्या करने जैसा चेहरा न बनाए रहा करे। हियर केजिया, केजिया सुनो, कैरी माई टी कप, ये मेरा टी कप पकड़ो, back to the table carefully, और उसको फिर से उस टेबल के पास रखाओ। कैरी मीन्स होता है ढोना या ले जाना। He was so big, उसके पिताजी के बारे में बताया गया है कि वह बहुत बड़े थे। He was so big, वह इतना बड़े थे कि his hands and his neck, specially his mouth, उसके हाथ बड़े बड़े थे, उसकी गर्दन बड़ी थी, खास तौर से उसका मुंह बहुत बड़ा था। When he yawned, जब वह जम्हाई लेते थे। यान मीन्स होता है जम्हाई लेना। Thinking about him alone was like thinking about a giant. कहते हैं कि अकेले में उसके बारे में थिंक करना, सोचना, एलोन मीन्स अकेले में, ऐसा था मानो थिंकिंग अबाउट अ जायंट, मानो आप किसी बड़े से राक्षस के बारे में सोच रहे हैं। जायंट मीन्स होता है खूंखार राक्षस, भीमकाय, बहुत बड़ा। ऑन संडे आफ्टरनून, संडे को आफ्टरनून में, दोपहर के बाद, दो या दोपहर में, ग्रैंड मदर सेंट हर डाउन, उसकी दादी माँ सेंट यानी भेजती थी, हर यानी उसको, डाउन यानी नीचे, टू द ड्राइंग रूम, उस बैठक कक्ष में, to have a nice talk. To have means होता है करने के लिए, रखने के लिए। To have a nice talk with father and mother, उसके अपने मम्मी और पापा से एक अच्छी बात करने के लिए। नाइस टॉक मीन्स होता है घुल मिल जाने वाली बात करने के लिए उसकी दादी माँ संडे को उसको नीचे भेजती थी।
ये देखिए, तो यहाँ लिखा है the girl always found mother reading and father stretched out on sofa. तो जब वो आती थी दोपहर को तो देखती थी कि मम्मी हमेशा पेपर पढ़ती रहती थी और उसके पिताजी इस सोफे में पसरे रहते थे, यानी आराम करते थे। चलिए आगे देखते हैं। But the girl always found mother reading and father stretched out on sofa. कहते हैं कि जब भी वो Little Girl आती थी इस ड्राइंग रूम में तो उसकी माँ पेपर पढ़ती हुई फाउंड यानी मिलती थी, पाई जाती थी। And father stretched out, stretched out means होता है टू ले डाउन कंफर्टेबली, आराम से लेटना। तो उसके पिताजी आराम से लेट रहे होते थे ऑन the sofa, sofa में। His handkerchief, handkerchief means होता है रुमाल, उनका जो तौलिया या रुमाल होता था ऑन his face, उनके फेस यानी चेहरे पर होता था। His feet on one of the best cushions, और उसके जो पैर होते थे वो सबसे अच्छे, वन ऑफ the best यानी, अ, उनमें से जो सबसे अच्छा होता था, कुशंस, कुशंस मीन्स तकिया होता है, तो वो तकिए के ऊपर रहता था। स्लीपिंग साउंडली एंड स्नोरिंग, वो स्लीप करते थे। साउंड यानी गहरी नींद होती है, गहरा, आ, अच्छी नींद कह सकते हैं। तो वह अच्छी नींद लेते थे और नींद लेते समय स्नोरिंग भी करते थे। स्नोरिंग मीन्स होता है खर्राटे मारना। कई लोगों की आदत होती है सोते समय उनके मुंह से, आ, खर्राटों की आवाज़ आती है। She sat on a stool, वह स्टूल में बैठ जाती थी। ग्रेवली वाच्ड हिम, और बड़े ग्रेव यानी गंभीरता के साथ, वाच्ड यानी देखती थी, निहारती थी, हिम उनको, अंटिल ही वोक, जब तक वह जाग नहीं जाते थे। अंटिल मीन्स होता है जब तक नहीं, और वोक जो है ये वेक का पास्ट फॉर्म है, वेक मीन्स जागना। एंड स्ट्रेच्ड, और जाग कर अपने बॉडी को तानते थे। हाँ, जब लोग जागते हैं तो अपने हाथ पैर ऊपर नीचे करते हैं। And asked the him, asked the time, और उससे टाइम पूछते थे। Then looked at her, और उसके बाद उसको देखते थे। क्या कहते थे? Don't stare so Kazia, Kazia तुम मुझे इस प्रकार मत घूरो। स्टेयर मीन्स होता है घूरना या किसी को, आ, फटी हुई आंखों से देखना। You looked like a little brown owl, तुम एक छोटे से, अ, ब्राउन कलर के उल्लू जैसी दिखती हो। <laughs> One day when she was kept indoor, एक दिन जब वह इंडोर यानी अंदर ही घर के रहना, कीप मीन्स रखना या रहना होता है, जब वो घर के अंदर ही थी, विथ अ कोल्ड, उसको सर्दी हो गई थी। हर ग्रैंड मदर टोल्ड हर, तो उसकी दादी माँ ने उसको बोला कि father's birthday was next week, कि तुम्हारे पिता का जो बर्थडे है वो अगले हफ्ते है।
The and suggested she should make him a pin cushion, और उसने सलाह दी, उसकी दादी माँ ने सजेस्ट किया कि she should make, उसे बनाना चाहिए, ए पिन कुशन, एक ऐसा तकिया जिसमें पिनों को खोसा जा सके, गाड़ा जा सके, फंसाया जा सके। For a gift out of a beautiful piece of yellow silk, ताकि तुम इसको बनाकर अपने पिता के बर्थडे में उसको गिफ्ट कर सको। लेबरसली माने कठिनाई पूर्वक, with a double cotton, cotton के दो परतों के साथ, the little girl, उस छोटी सी लड़की ने, स्टिच्ड थ्री साइडेड, उस कपड़े की थ्री साइड्स यानी तीनों तरफ से स्टिच यानी सिल दिया। But what to fill it with, लेकिन इसमें फिल क्या किया जाए, what to fill, क्या फिल करे, that was the question, ये एक प्रश्न था कि उसने तकिया का जो खोल होता है वो बना तो लिया, लेकिन अब उसमें भरे क्या, ये उसके लिए चिंता की बात थी, एक उसके सामने प्रश्न था। The grandmother was out in the garden, उसकी दादी माँ बाहर थी गार्डन में, and she wandered into mother's bedroom, और वह अनायास ही घूमते हुए माँ के बेडरूम में चली गई। वेंडर मीन्स होता है बिना उद्देश्य के ही कहीं चले जाना। To look for scraps, scraps means होता है रद्दी, जिनका उपयोग अभी ना हो लेकिन भविष्य में उनका किसी में यूज आ सकता हो। तो कहती है कि वह अपने माँ के कमरे में गई और वहाँ कुछ रद्दी देखने लगी। On the bed table, bed के पास जो टेबल रखा हुआ था, she discovered a great many sheets of fine paper. तो she discover, discover means होता है खोजना या पता लगाना। उसने देखा कि a great many sheets of fine paper, एक अच्छी क्वालिटी के पेपर की जो बहुत सारी सीट्स हैं वो वहाँ गैदर्ड देम अप रखी हुई हैं। तो वो क्या करती है, gathered them up, gather means होता है इकट्ठा करना, वह उनको इकट्ठा करती है। टोर देम, टोर बना है टीयर से, टीयर मीन्स होता है फाड़ना, उनको फाड़ देती है इनटू टाइनी पीसेस, छोटे छोटे टुकड़ों में, टाइनी मीन्स छोटे छोटे, पीस यानी टुकड़े, एंड स्टफ्ड हर केस, और अपने केस को जिसको तीन तरफ से सिरी थी उसको स्टफ्ड कर देती है, उसमें फिल कर देती है, भर देती है। Then sewed up the fourth side, और उसके बाद चौथे साइड को भी वो स्यू कर देती है, सिल देती है। स्यूड, स्यूड मीन्स होता है सिलना। That night, उस रात, there was a hue and cry, ह्यू एंड क्राई ये एक वर्ड है, इसका मतलब होता है चिल्लम्पो, हाँ, हर्रा होना, आ, जैसा लड़ाई झगड़ा हो गया हो या बहुत ज़्यादा तनाव हो। उस रात घर में बहुत हो हल्ला हुआ। In the house father's great speech for the port authority had been lost. Port authority यानी बंदरगाह का जो अधिकरण होता है, अथॉरिटी होती है, उसके सामने जो उनको स्पीच देना था, भाषण देना था पिताजी को, वो लॉस्ट हो गया था, खो गया था। रूम्स वर सर्च्ड, कमरों को सर्च किया गया। सर्वेंट्स क्वेश्चन, नौकरों से प्रश्न किए गए। Finally mother came into Kezia's room, अंततः जो उसकी माँ थी वो केजिया के कमरे में आई और पूछती हैं केजिया से, केजिया आई सपोज, मुझे लगता है, केजिया आई सपोज मीन्स मेरा मानना है या मुझे ऐसा लगता है, you did not see some papers on a table in our room, मुझे लगता है कि तुमने मेरे रूम में, हमारे रूम में टेबल में कुछ पेपर्स तो नहीं देखे। तो लड़की कहती है, ओह यस, अरे हाँ मैं देखी हूँ। She said, उसने कहा, I tore them up for my surprise, कहती है कि मैं तो उनको टोर, टोर मीन्स होता है फाड़ डालना, मैं तो उनको फाड़ डाली, किसके लिए? एक सरप्राइज देने के लिए। व्हाट, क्या? स्क्रीम्ड मदर, मदर चिल्ला उठी। स्क्रीम्ड मीन्स होता है चिल्लाना। कम स्ट्रेट, चलो सीधे, स्ट्रेट मीन्स होता है सीधे, सीधे नीचे आओ, डाउन, डाउन मीन्स नीचे। टू द डाइनिंग रूम, चलो सीधे डाइनिंग रूम में, जहां खाना लोग बैठ के खाते हैं, dining room. This instant, this instant means होता है तुरंत। And she was dragged down, उसको घसीट के ले जाया गया। ड्रैग मीन्स होता है घसीटना, डाउन मीन्स नीचे। To where father was pacing, जहां उसके पिताजी दौड़ लगा रहे थे, दौड़ नहीं लगा रहे थे। यहाँ टू एंड फ्रो आया है। टू एंड फ्रो का मतलब होता है फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, थोड़ी दूर आगे जाना फिर पीछे आना, फिर आगे जाना फिर पीछे जाना। तो उसके पिताजी पूरे कमरे में यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ जा रहे थे। हैंड्स बिहाइंड his back, और उनके हाथ पीठ में पीछे की तरफ थे। वेल he said sharply, उन्होंने बड़ी तीखी आवाज में, जोरदार आवाज में कहा, अच्छा। मदर एक्सप्लेन्ड, माँ ने उस पूरी घटना को बताया कि आपकी बच्ची ने इस पेपर्स को, इन पेपर्स को फाड़ डाले हैं। He stopped and stared at the child, वो रुक गए और चाइल्ड की तरफ स्टेयर्ड किए। स्टेयर्ड मीन्स होता है घूरना।
Did you do that, ये तुमने किया है? तो लड़की कहती है नो नो, तो वही हकलाना। She whispered, वो बहुत ही धीमी आवाज़ में बोली। नो, विस्पर्ड मीन्स होता है बहुत धीमी आवाज़ में बोलना, फुसफुसाना भी बोल सकते हैं। मदर, उसकी माँ को कहते हैं उसके पिताजी, mother go up to her room, इसके रूम में जाओ, and fetch down the damn things, और उस कबाड़ की चीज़ को फेच मीन्स होता है ले आना, उसको ले आओ। यहाँ जो डैम्ड आया है, डैम्ड का मतलब होता है गुस्सा दिखाना, तो गुस्से में कहते हैं कि इसके कमरे में जाओ और उसकी चीज़ को ले आओ। See that the child's put to bed this instant, और ये भी देखो कि ये जो बच्ची है ये सीधे बेड में सो जाए। Crying too much to explain, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने के लिए वो चिल्ला रही थी, चीख रही थी कि मैं बताऊं कि मैंने क्यों फाड़ा है। She lay in the shadowed room, वह अपने, अ, अंधकार भरे कमरे की तरफ चली गई। Watching the evening light makes a sad little pattern on the floor, जो इवनिंग लाइट थी वो फ्लोर में, फर्श में एक दुख भरा पैटर्न बना रही थी। Then father came into the room, उसी समय उसके कमरे में उसके पिताजी आ गए। विथ अ रूलर, स्केल लेके, वो जो छड़ी जैसे होती है जिससे हम लोग लाइन खींचते हैं, तो रूलर लेके आ गए। इन his hands, उनके हाथ में रूलर था। I am going to beat you, I am going to beat means पीटना होता है, मैं तुमको पीटूंगा या मैं तुम्हें पीट-, पीटने जा रहा हूँ। You for this, जो तुमने किया है। He said, उन्होंने कहा। ओह नो नो, she screamed, वह फिर से चिल्लाई कि पिताजी ऐसा नहीं है। Hiding under the bed cloths, वह चादर के नीचे, बेड क्लॉथ मीन्स चादर के नीचे छुपते हुए बोली। ही पुल्ड देम असाइड, उन्होंने उस चादर को असाइड मीन्स एक किनारे खींच कर रख दिया। सिट अप, कहते हैं वो कि, आ, बैठ जाओ। ही ऑर्डर्ड, उन्होंने आदेश दिया। And hold out your hands, और कहते हैं कि अपने हाथ सामने रखो। You must be taught, तुमको सिखाना पड़ेगा। वंस, एक बार, and for all, not to touch what does not belong to you, तुम्हें आज ये सिखाना पड़ेगा कि तुम्हें वो चीज़ें नहीं छूनी हैं जो तुमसे बिलोंग नहीं करती हैं, तुम्हारे काम की नहीं हैं, ये तुम्हारी नहीं है।
But it was for your birthday. वो बेचारी बच्ची कहती है कि पिताजी, लेकिन मैंने तो इसको आपके बर्थडे के लिए बनाया है। तो कहते हैं down came the ruler on her little pink palm. उसी समय उसके छोटे छोटे गुलाबी गुलाबी हथेलियों में वो रूलर था, वो डाउन आ गया, मतलब उन्होंने उसको मारा उसके हाथ में। आवर्स लेटर्स, घंटों बाद, when grandmother had wrapped her in a shawl, जब उसकी दादी ने उसको रैप किया, लपेटा, हर इन अ शॉल, उसको एक शॉल में लपेटा, एंड रॉक्ड हर, और उसको झुलाने लगी, हिलाने लगी, इन द रॉकिंग चेयर, एक रॉकिंग चेयर में। रॉकिंग चेयर देखो ऐसी होती है जिसमें लोग बैठ जाते हैं और पीछे आगे पीछे नीचे उड़कते हैं। तो जो पीछे आगे जो होना है उसको रॉक्ड कहते हैं, और ऐसी करने वाली जो कुर्सी होती है उसको रॉकिंग चेयर कहते हैं। तो उसकी दादी माँ उसको शॉल में लपेट कर रॉकिंग चेयर में बैठा के और रॉक करने लगी, उसको हिलाने लगी। The child clung to her soft body, वो जो बच्ची थी वह दादी माँ की सॉफ्ट नरम कोमल बॉडी शरीर में क्लंग हो गई, चिपक गई। क्लंग, क्लिंग से बना है, C L I N G, cling means चिपक जाना। वह उनके शरीर से चिपक गई। What did God makes father for, वो बच्ची कहती है कि भगवान फादर्स किस लिए बनाता है। She सॉब्ड, सॉब्ड मीन्स होता है सिसकते हुए बोलना। जब कोई व्यक्ति रोता है, रोते हुए बोलता है तो उसकी आवाज़ ठीक से नहीं निकलती, उसको सॉब्ड बोलते हैं। तो वह सिसकते हुए बोलती है कि भगवान पिता क्यों, किस लिए बनाता है। Here is a clean hanky, कहती है कि ये देखो यहाँ एक रुमाल है, साफ रुमाल। डार्लिंग, मेरी प्यारी बच्ची, blow your nose, blow your nose means होता है अपनी नाक साफ कर लो। गो टू स्लीप, और इसके बाद सो जाओ। पेट, पेट वैसे मीन्स होता है पालतू जानवर, लेकिन यहाँ बच्ची को प्रेम से बोली है कि मेरी प्यारी बच्ची तुम सो जाओ। You will forget all about it, तुम इसको फॉरगेट कर दोगी, भूल जाओगी। इन द मॉर्निंग, सुबह तक। I tried to explain to father, बच्ची कहती है कि मैंने पिताजी से एक्सप्लेन यानी बताने का प्रयास किया है, ट्राई की है, but he was too upset, लेकिन वो बहुत अपसेट थे। टू लिसन टू नाइट, पिछली रात, टू नाइट, टू नाइट मीन्स होता है जो रात गुजर गई। कहती है कि मैं अपने पिताजी को बहुत समझाने का प्रयास की, बहुत बताने का प्रयास की कि मैंने जानबूझकर नहीं फाड़ा है, लेकिन चूंकि वो बहुत अपसेट थे पिछली रात को, उन्होंने बिल्कुल नहीं सुनी।
उसके बाद but the child never forget, लेकिन उस बच्ची ने उस घटना को कभी नहीं भुलाया। Next time she saw him, अगली बार जब भी वह उनको देखती थी, यानी अपने पिता को देखती थी, she quickly put both hands behind her back, तो वह जल्दी से, क्विकली यानी जल्दी से अपने दोनों हाथों को बिहाइंड यानी पीछे कर लेती थी, हर बैक अपने पीठ की तरफ। And a red colour flew into her cheeks, और एक लाल रंग उसके चीक्स यानी गालों पर बहने लगता था। बहने लगता था का मतलब है कि उसके जो आ, गाल होते थे वो डर के मारे लाल हो जाते थे। The McDonalds lived next door, ये एक व्यक्ति हैं, एक पर्सन हैं, वो उनके बगल में ही रहते थे। They had five children, उनके पांच बच्चे थे। Looking through a gap, through means होता है माध्यम से, एक छोटे से गैप के माध्यम से, इन the fence जो कि बाड़ में था उनके जो gap, the little girl saw, वो लड़की देखी, देम प्लेइंग, कि वो खेल रहे हैं। टैग, टैग एक खेल होता है जिसमें एक लड़का बाकी लड़कों को छूने का प्रयास करता है, अगर वो छू लिया तो फिर जिसको छू लेता है वो दूसरों को छूने का प्रयास करता है। इन the evening वो देखती है कि मैकडोनल्ड जो हैं अपने बच्चों के साथ एक गेम खेल रहे हैं। The father with the baby, father जो हैं एक बेबी को लिए हैं जिसका नाम माओ है, ऑन his shoulders, अपने कंधों पर। टू लिटिल गर्ल्स हैंगिंग, दो छोटी छोटी लड़कियां झूल रही हैं, ऑन his coat pocket, उनके जो कोट था उनके पॉकेट में पकड़ के दो लड़कियां झूल रही थीं। रैन राउंड एंड राउंड, और गोल गोल घूम रही थीं। The flower beds, flower beds means होता है फूल की क्यारियां या जहां फूल उगाए जाते हैं। शेकिंग विथ लाफ्टर, और खूब हंस रही थी, हंस हंस के लोट पोट हो रही थी। ये देखिए दो लड़कियां उनकी पॉकेट को पहन पकड़े हुए हैं, एक लड़का जो माओ है उनके कंधे पर बैठा हुआ है और बाकी सब लोग यहीं खेल रहे हैं, क्योंकि उनके पांच बच्चे थे। Once she saw the boys turn the hose on him, उसने एक बार देखा कि उनके बच्चों ने उनके ऊपर होज पाइप खोल दी थी। होज पाइप एक ऐसा पाइप होता है जिसके माध्यम से पानी वानी डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, जैसे आग बुझाने वाली गाड़ी होती है या कि घरों में pipe. And he tried to catch them laughing all the time, और वह उन बच्चों को कैच करने का, पकड़ने का ट्राई यानी प्रयास कर रहे थे हंसते हुए, ऑल the time पूरे समय, मतलब वो गुस्सा नहीं हुए।
Then it was she decided there were different sorts of father. Then it was, उस घटना के बाद उसने डिसाइड किया there was different sorts of fathers, कि फादर्स भी, पिता भी कई प्रकार के अलग अलग प्रकार के होते हैं। सडनली वन डे, एक दिन अचानक मदर बिकेम इल, उसकी माँ बीमार हो गई। And she and grandmother went to hospital, और वह और उसकी दादी माँ हॉस्पिटल चले गए, मतलब मम्मी और दादी उसके हॉस्पिटल चले गए। The little girl was left alone, वो लड़की घर में लेफ्ट अलोन अकेले रह गई। इन the house, उस घर में, विथ एरिस, एरिस जो था उनका एक कुक था, उनका नौकर था। That was all right in the day time, day time में तो सब ठीक था, ऑल राइट था, ठीक था। But while Iris was putting her to bed, जब उनका नौकर उसको उसके बेड में सुला रहा था, she grew suddenly afraid, तो अचानक उसको डर लगने लगा। अफ्रेड मीन्स होता है डर। What will I do if I have a nightmare, वो लड़की कहती है कि यदि रात को मुझे नाइटमेयर हुआ, डरावना सपना आया, तो what will I do, मैं क्या करूँगी। I often have nightmares, क्योंकि मुझे अक्सर रात को डरावने सपने आते हैं। And then granny takes me into her bed, और उसके बाद ग्रैनी जो है यानी ग्रैंड मदर जो हैं वो अपने बिस्तर पर ले जाती हैं। I can't stay in the dark, मैं अंधेरे में नहीं स्टे कर सकती, नहीं रुक सकती। It all gets whispery, क्योंकि अंधेरे में मुझे लगता है कि कोई फुसफुसा रहा है, कोई बात कर रहा है। विस्परी मीन्स होता है ऐसा लगता है कि कोई कानाफूसी कर रहा है। You just go to sleep child, वो एलिस कहता है कि बेटा तुम चुपचाप सो जाओ। पुलिंग ऑफ हर सॉक्स, वह उनके सॉक्स उतारता है। And don't you scream and wake, और सुनो स्क्रीम ना करना, चिल्लाना नहीं और ना ही जागना, चिल्लाना नहीं। And wake your poor pa, है ना, अगर चिल्लाओगी तो तुम्हारे पा जो हैं यानी फादर जो हैं वो वेक हो जाएंगे, जग जाएंगे। But the same old nightmare came, लेकिन होना वही था, उसको फिर से वही पुराना डरावना सपना आ गया। The butcher with a knife, सपना क्या था कि एक बचर है, कसाई है, विथ अ नाइफ, और उसके हाथ में चाकू है, एंड अ रोप, और एक रस्सी भी लिए है। Who came nearer and nearer, जो वह इसके और नज़दीक आ रहा है। नियर मीन्स पास में। स्माइलिंग, हंसता है। एंड ड्रेडफुली स्माइल, और उसकी जो स्माइल है वो बड़ी डरावनी है, ड्रेडफुल है, भयानक है। While she could not move, अब चूंकि सपने में वह मूव नहीं कर सकती, could only stand still, वह चुपचाप खड़ी रह सकती थी। क्राई आउट, क्राइंग आउट, जोर से चिल्लाती है, ग्रैंडमा ग्रैंडमा, दादी माँ दादी माँ। She walked shivering to see father beside her bed, जब वह वो की जागी तो शिवरिंग यानी कांप रही थी और देखा उसने कांपते हुए कि उसके पिताजी बिसाइड हर बेड, उसके बेड के बगल में खड़े हुए हैं। बिसाइड मीन्स बाजू में होता है। A candle in his hand, और उनके हाथ में एक कैंडल है। वो पूछते हैं what is the matter, क्या हुआ बच्ची? He said, उन्होंने पूछा। ओह, कहती है, a butcher, a knife, I want grand granny. कहती है पापा जी वही कसाई, वही चाकू, मुझे ग्रैंड माँ के पास जाना है, दादी के पास जाना है। He blew out the candle, वह कैंडल बुझा देते हैं। बेंट डाउन, नीचे झुकते हैं। And caught up the child in his arm, और उस बच्ची को कैच से बना है काट, अपने भुजाओं में, अपने हाथों में उठा लेते हैं। Carrying her along the passage to big bedroom, उसको ले आकर बड़े से बेडरूम में ले आते हैं। A newspaper was on the bed, उस बेड पर एक न्यूज़पेपर रखा था। He put away the paper, वह उस पेपर को एक किनारे कर देते हैं। Then carefully tucked up the child, और बड़ी ही सावधानी से उस बच्चे को टक्ड अप कर देते हैं, लिटा कर उड़ा देते हैं, ढक देते हैं। He lay down beside her, और वो भी उसके बगल में ही ले डाउन यानी लाई डाउन लेट जाते हैं। हाफ अस्लीप स्टिल, अभी भी वो आधी नींद में है। Still with the butcher's smile, अभी भी उसके आ, कसाई की जो स्माइल है उसके दिमाग में है। All about her it seemed, जैसा कि उसने देखा था। She crept close to him, वह अपने पिता के और नज़दीक आई। क्रेप्ट बना है क्रीप से, क्रीप मीन्स होता है सरकना या नज़दीक आना किसी के पास। Snuggled her head, snuggled means होता है चिपका लेना या छुपा लेना। अंडर his arm, वह अपने सिर को अपने पिता की बाहों में रख लेती हैं, टच कर लेती हैं। Held tightly to his shirt, और उसकी शर्ट को, उस पिताजी की शर्ट को मजबूती के साथ पकड़ लेती हैं।
Then the dark did not matter, और उसके बाद अंधेरा कोई मायने नहीं रखा। She lay still, और वह भी शांत लेट गई। Here rub your feet against my legs, उसके पिताजी कहते हैं कि तुम अपने पैरों को मेरे पाँव में, अपने तलवों को मेरे पाँव से रगड़ो या घिसो, एंड गेट देम वार्म, जिससे वो गर्म हो जाएं। सेड फादर, उसके पिताजी बोलते हैं। Tired out, tired out means होता है एग्जॉस्टेड, बहुत थका होना। He slept before the little girl, वह उस लड़की के पहले ही सो गए। उसके पिताजी इतने थके थे कि उसकी लड़-, अपनी बच्ची के पहले ही सो गए। A funny feeling came over her, एक बड़ा ही फनी यानी मजाकिया फीलिंग, एक हैप्पी फीलिंग उसके चेहरे पर आ गई। पुअर फादर, देखो तो बेचारे पिताजी, not so big, इतना बड़े तो नहीं हैं, after all, and with no one to look after him. क्यों? क्योंकि उनका कोई ख्याल रखने वाला भी नहीं है। हमारा तो ख्याल रखने वाला है, उनका तो कोई ख्याल रखने वाला भी नहीं है। He was harder than grandmother, वह अपनी दादी माँ से, वह दादी माँ से भी कठोर हैं। बट हार्डर मीन्स कठोर हैं, but it was a nice hardness, लेकिन उनकी जो हार्डनेस है, उनकी कठोरता है, वो बच्ची कहती है कि अच्छी है। And every day he had to work, क्योंकि हर दिन उनको काम करना पड़ता है। एंड वाज टू टायर्ड, और वो इतना थक जाते हैं कि to be a Mister McDonald, कि वह मिस्टर मैकडोनल्ड जिनके पांच बच्चे थे उनकी तरह बिल्कुल भी हंस बोल नहीं सकते, खेल नहीं सकते। क्यों? क्योंकि उसके पिताजी बहुत कठोर काम करते हैं। She had torn up all his beautiful writings, वो कहती है, याद करती है कि उसने उनकी खूबसूरत राइटिंग यानी लिखावट को टर्न कर दिया था, फाड़ डाला था। She stirred suddenly, वह अचानक ही हिल गई। स्टड मीन्स होता है अचानक से हिल जाना थोड़ा सा। एंड साइड, साइड मीन्स होता है गहरी सांस लेना। वह अचानक से हिल गई और सांस ली, राहत की सांस कह सकते हैं। What is the matter, क्या हुआ? आस्क्ड his father, जब वो अचानक से हिल गई तो उसके पिताजी पूछते हैं कि क्या हुआ बच्ची? अनदर ड्रीम, कोई दूसरा सपना देखी हो? ओह सेड the little girl, लड़की कहती है, my heart heads on your heart. कहती है बच्ची कि मेरा जो हेड है, मेरा सिर है, आपके हार्ट में है, आपके हृदय में है। I can hear it going, मैं इसको सुन पा रही हूँ कि ये धड़क रहा है। What a big heart you have got, वाह पिताजी आपका हृदय कितना बड़ा है। डियर फादर, मेरे प्यारे पिताजी आपका जो हृदय है वो बहुत बड़ा है। मतलब ये है कि बच्ची को अंत में समझ में आ गया कि उसके पिताजी सबसे अच्छे से प्रेम से क्यों पेश नहीं आ पाते, क्योंकि वो दिन भर इतना थके रहते थे कि वह मैकडोनाल्ड जो उनके पड़ोसी थे उनकी तरह बिल्कुल व्यवहार नहीं कर पाते थे। तो इससे हम लोग यही सीख रहे हैं कि जब हम छोटे होते हैं तो हम समझ नहीं पाते कि हमारे मम्मी पापा का व्यवहार ऐसा क्यों है, क्या उनको काम ज़्यादा पड़ता है या उनको कोई समस्या है जिस वजह से उनके अंदर झुंझलाहट होती है। लेकिन जैसे ही हम लोग बड़े हो जाते हैं हमको उनकी परिस्थितियों का आभास हो जाता है और हमारे अंदर जो उनके प्रति एक गलत धारणा होती है वो दूर हो जाती है। अगले वीडियो के साथ हम लोग आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी से नमस्कार।